Hi friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम बात करेंगे बाबा bageshwar dham यानी पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के बारे में। तो दोस्तों, वो पटना Bihar पहुंच चुके हैं, जैसे कि सभी आप लोगों ने न्यूज़ में देख लिया होगा। आगे मैं अब आपको बता दूं कि वहां पर जितने भी बवाली लोग थे, जैसे कि ये लालू प्रसाद जी के बेटे लोग और दूसरे उनके दल के लोग जो सब विरोध कर रहे थे, उनके अरमानों पे पानी फिर गया है और बाबा ने अपना झंडा वहाँ पर गाड़ दिया है। तो दोस्तों, बाबा वहाँ पर सनातन धर्म का प्रचार करने गए हैं और अपनी कथा करने गए हुए हैं। वहाँ पर वो अपना महादरबार भी लगाएंगे और दरबार में आने वाले सभी को छूट है, वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो और या ईसाई हो। जैसे कि आप देख सकते हैं, लाखों की तादाद में भीड़ उमड़ी हुई है देखने के लिए, बाबा की एक झलक पाने के लिए लोग तड़प रहे हैं दोस्तों। हाँ, और वह खुश नसीब इंसान होगा जो कि उनके पास तक पहुंच पाएगा, अपनी तकलीफ बता पाएगा। दोस्तों, मीडिया में भी इसके बहुत सारे चर्चे हैं। जी न्यूज़, आज तक, जी एबीपी न्यूज़, जो जो भी जितने हैं, सभी लोग एक ही बात की चर्चा किए जा रहे हैं कि आखिर bageshwar dham sarkar यानी कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री में ऐसा क्या है कि लोग उनके दीवाने हो गए हैं दोस्तों। हाँ, वह एक हनुमंत कथा करते हैं। पटना Bihar में वह तेरह मई से सत्रह मई तक कथा करने वाले हैं। हाँ, bageshwar dham यानी कि हनुमान जी, वह हनुमान जी के परम भक्त हैं और उन्हीं की उन पर कृपा है और उनकी कृपा के कारण ही सब कुछ चलता है। दोस्तों, वहाँ की पूरी पुलिस फोर्स उनके यानी कि सिक्योरिटी के उसमें लगी हुई है। एयरपोर्ट से लेके जहाँ जहाँ तक उनको जाना है वहाँ वहाँ तक। बहुत लोगों ने चुनौतियाँ दी, बहुत लोगों ने धमकियाँ दी, पर सब धरा का धरा ही रह गया है, क्योंकि साच को आँच नहीं, वही बात साबित होती है। और जिसके साथ खुद बजरंग बली हों, उनका कौन क्या बिगाड़ सकता है? कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और वह तो अच्छा कर रहे हैं। हाँ, अच्छा करने वालों का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। भले पहले उनकी बुराइयां होती हैं, उनकी आलोचना होती है, उनका विरोध होता है, सब कुछ होता है, पर जब चमत्कार होने लगते हैं तब बहुत कुछ यानी बहुत लोगों के अरमान जो है वो मिट्टी में मिल जाते हैं। दोस्तों, ऐसे ही पब्लिक पागल थोड़ी है जो इतनी लाखों की तादाद में आती है उनके एक बोल सुनने के लिए, उनकी एक झलक पाने के लिए।
तो बिहार मिशन उनने अपना पूरा कर दिया है। हाँ दोस्तों, बाबा बागेश्वर ने अपना बिहार मिशन पूरा कर दिया है और सत्रह मई तक वहाँ पर डट कर वो अपनी कथा करने वाले हैं। हाँ जिसको भी उनकी कथा का लाभ लेना हो वह वहाँ पर पहुँच सकता है। जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में कि वहाँ पर तो बैठने की जगह भी नहीं है, फिर भी आप अपनी तरफ से जगह वहाँ पे बना सकते हैं और वहाँ पर बैठ सकते हैं। दोस्तों, जो भी है बात वह खुलकर सामने कोई नहीं आता। हाँ, बहुत सारे ज्योतिष लोग जो हैं वह बाबा के पक्ष में हैं और उनका साथ दे रहे हैं। अभी ये जो Tej Pratap Yadav हैं, तेजस्वी यादव हैं और इनके दल के जो आरजेडी के नेता लोग हैं वो थोड़ी बयानबाजी कर रहे हैं और थोड़े बहुत नीतीश के मंत्री लोग भी बयानबाजी करते हैं, पर उनका कोई असर नहीं पड़ता। जैसे कि हाथी चलता रहता है और कुत्ते भौंकते रहते हैं। हाँ, हाथी चले और कुत्ता भौंकता रहे, क्या फ़र्क पड़ने वाला है। वही बाबा bageshwar dham यानी कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के बारे में भी कहा जाता है। दोस्तों, पंडित जी तो अपना झंडा गाड़ ही रहे हैं, हमें भी कुछ हमारे देश के लिए करना चाहिए। हाँ, लोगों में जागरूकता लानी चाहिए, जो विरोधी लोग हैं उनको समझाना चाहिए, प्रेम से माने तो प्रेम से समझाना चाहिए, प्रेम से ना माने तो दूसरा तरीका अपनाना चाहिए। दोस्तों, इस तरह से हमें हिंदू राष्ट्र बनाने की मुहिम आगे चालू रखनी चाहिए दोस्तों, और bageshwar dham sarkar का साथ देना चाहिए। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you friends.